अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं बीना सफदर और आपका welcome करती हूं अपने चैनल my Simple Cuisine में। और आज जो मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूं वो है white chicken karahi की रेसिपी। ये बहुत ही creamy karahi restaurant style में बनेगी और बहुत ही आसानी के साथ ये तैयार हो जाती है। तो चलिए वीडियो देखते हैं। White chicken karahi बनाने के लिए मैं सबसे पहले एक कढ़ाई में मक्खन वन टेबल स्पून गरम करूंगी और उसके साथ ही मैं ऑयल भी डाल दूंगी हाफ़ कप, ताकि मक्खन जले नहीं। और अब इनको गरम कर लेंगे। ऑयल गरम हो जाएगा तो यहाँ मेरे पास 750 ग्राम्स चिकन है bones के साथ। कढ़ाई कट में मैंने ये करवा ली है। इसको मैं ऑयल में शामिल कर दूंगी और इसके बाद मैं इसको तीन चार मिनट तक फ्राई कर लूँगी, यहाँ तक कि चिकन का कलर चेंज हो जाए। तीन चार मिनट चिकन को भूनने के बाद यहाँ पर मेरे पास टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। इसको चिकन में शामिल करके और इसको दो मिनट तक हम मज़ीद भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन दूर हो जाए। और जब अदरक लहसुन भुन जाएंगे दो मिनट तो यहाँ मेरे पास एक प्याज बड़े साइज़ की मैंने उसका पेस्ट बना लिया है, वो इसमें शामिल कर देंगे। और प्याज के साथ इसको इतनी देर भूनेंगे कि प्याज का पानी भी खुश्क हो जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाए। दो मिनट मैंने प्याज के साथ भूना है तो अभी प्याज का पानी देखिए बाकी है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें तीन चार हरी मिर्चों का मैंने पेस्ट बना कर रखा है, वो इसमें शामिल कर दूंगी और प्याज और हरी मिर्चों के साथ इसको मैं भून लूँगी। तीन चार मिनट के बाद देखिए काफ़ी हद तक ये चिकन भुन गई है प्याज के मिक्सचर के साथ, लेकिन थोड़ा सा पानी इसमें अभी बाकी है। तो इस स्टेज पर इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे। धनिया और ज़ीरा पाउडर दोनों मैंने तवे पर भून लिए थे, उसके बाद पीसा है। One teaspoon black pepper powder और वन टीस्पून Salt ऐड करेंगे। आप अपने taste के अकॉर्डिंग Salt ऐड करेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को चिकन के साथ अच्छी तरह से एक मिनट भून लेंगे ताकि इनका भी कच्चापन निकल जाए। दो मिनट के बाद देखिए ये प्याज और मसाले सारे भुन चुके हैं और तरी ऊपर आ गई है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें 200 ग्राम्स दही है मेरे पास फेंटा हुआ, वो इसमें ऐड कर दूंगी और इसको मिक्स करके मैं कवर करूंगी और इसको लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक चिकन के गल जाने तक दही के पानी में ही गलाऊंगी। वैसे तो ये चिकन गल चुकी है, भूनते भूनते ही काफ़ी गल गई है। पंद्रह से 20 मिनट पकाने के बाद ये देखिए चिकन बहुत अच्छी सी गल गई है और इसकी तरी ऊपर आ गई है और दही के पानी में ही ये बहुत अच्छी सी भुन गई है। तो अब इस स्टेज पर मैं इसमें पैकेट वाली Cream है मेरे पास 200 ग्राम्स, इसमें से 100 ग्राम्स Cream मैं इसमें ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो फ्रेश मलाई भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इस Cream को मिक्स करने के बाद और मैं इसको एक मिनट तक मैंने इसको पका लिया है Cream को। और अब इसमें लंबाई में कटी हुई अदरक वन टीस्पून ऐड की है और हरा धनिया बारीक कटा हुआ आधी गड्डी अभी मैं ऐड कर रही हूँ, बाकी बाद में ऐड करूँगी।
तीन चार हरी मिर्चें लंबाई में कटी हुई इसमें ऐड कर कर ये सारे मसाले एक मिनट तक Cream के साथ मैं मिक्स करके भून लूँगी। और अब इसमें half teaspoon freshly grounded black pepper powder add करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैंने Garam masala powder भी हाफ़ टी स्पून ऐड किया था, जो मैं दिखाना भूल गई हूँ, तो वो भी ऐड कर लीजिएगा। और ये देखिए कि ये हमारी माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी ये karahi बनकर रेडी हो गई है। तो मैं फ्लेम को ऑफ़ करूँगी और ऊपर से हरा धनिया और अदरक इसमें और डाल दूंगी और अब मैं इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी आसानी के साथ झटपट से ये हमारी creamy creamy chicken white karahi ready हो गई है। और इसको मैं थोड़ा सा Cream से और ऊपर से गार्निश कर दूंगी और इसको हम नान के साथ खाएंगे। तो ये मेरी आज की रेसिपी थी, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आई होगी और ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।